ये राइट बूक पैनल है उसमें इसको 것이 कोड़ रह गया था ुसको मैं explain करूं अभी बटन 3 इसमें हम टेबल के कॉल्म की व choices है वहम एड़ करें यह दिखिए टे टेक्स टी कॉलम वैल्यूज का टेक्स बोक्स है उससे हम वैल्यूज लेके आइटम में डारें वैरियबल में और इसको हम ये लिस्ट में एड करें ठीक है तो ये लिस्ट में हम एड करने के बाद जब हम एड क्लिक करेंगे ये एड होता जाएगा ये मैंने अरे लिस्ट इस जिसका object है my table list ठीक है इसी दान से ये हमारी एक item है ये इसको भी हम वही वाला काम करें ये table में हम add करें यहां पर हम list में add करें ठीक है जैसे आपकी वह हमारी bullet वाली list होती है या order list है या unorder list है ये वह वाली list है ठीक है इसके अंदर जो है हम लोग एक एक item by item add करें पहले हम इन items को चाहे वो table के हो चाहे वो simple list हो order list हो या unorder list ये एक ही चीज़ है उनकी सुरत में जो है हम उनको एक एक item को add करें एक एक item को add करने के बाद हम फिर आगे उसे write करेंगे ठीक है तो write करने के लिए हम जिस page पे जाते हैं यह हमारा major page है major button है write करने का file हम write करें जिस पे जी yes button number seven जो है इसमें हम write करें सबसे पहले book का title लिया है और folder का नाम उस जिस book का title होगा उसी के लिए हम उसका एक folder बना लेंगे और root folder जो है my books का root folder होगा उसके अंदर हम अपनी books add करते जाएंगे ठीक है उसके अंदर हमारी book का title आजएगा directory अगर एक्जिस कर रही है तो ठीक है नहीं करी तो वह हम उसे दुबारा create कर लेंगे और उस root directory के अंदर sub directory हम add करें ठीक है उसको यह बाद हमने यह PDF का document create करना है उसका हमने size बना है जनल साइजर में A4 रखा हुआ है और उसकी margin, top, bottom, left, right वो set की है उसके बाद पहला page हम select करें page name यह हो गया ठीक है पहले page का नाम है page one है book title उसके बाद combo box से page number लेंगे और content number लेंगे ठीक है उसके बाद हम जो है वो path हमने select कर ली यहां पर हम क्या बना लेंगे वो subject to your page name के लिए आसे हम उस book यह PDF create करें ठीक है यहां पर हमने जो है यह से नाम दिया और यहां पर हमने उसका PDF generate कर लिया ठीक है यह फ्लैग लगाया थाकि हमें पता जलेंगे PDF generate हो गया ठीक है उसके बाद फिर हमने वही काम किया content लिया content combo box से लिया content देखिए अब हमने write करना है अगर paragraph का content है हमारे पास तो document को open करना है text paragraph से लेके इस variable paragraph में डालना है और यहां पर हमने यहां पर add करें यह paragraph का object बनाए पीवन और यहां पर हमने उससे add करें यहां पर उस PDF के अंदर हमारा paragraph write हो जाएगा और हम उस document को close कर देंगे और paragraph is written यह mention कर देंगे इसी तहां से अगर link का होगा तो link open हो जाएगा ठीक है और उसके बाद जो हम जो हम उसका यह font select करेंगे उसका color change करेंगे ठीक है और link जो हम उसे save करवा देंगे यहां पर यह जो है यहां यहां पर हम उसे link को document में write करवा रहे हैं और set underline इसको हम underline भी कर देंगे आम तर पर link के निचे line होती है इसलिए मैं इसको use कर रहूं ठीक है और हम उसका message देंगे document is written इसलिए अब आजें table के दर अभी आपको याद है हमने table add के देंगे वो table की एक एक column की value add कर रहे थे हम ठीक है अब हमने panel table को visible किया यह जो उसके एक-एक column की value कहां पर पढ़ी हुई है एक-एक column की value पढ़ी हुई है उसकी array के अंदर array list के अंदर वहां से एक-एक column के लिया आस हम चलेंगे और आपको बता है आपने यह इक पर्गरामिंग में प्ढ़ा हूगा कि टेबल के एक झायना कोलम को बताना रोक को बताने लाज़ून है कोलम को बताना लाजम है तो वो उसके लिए आसा करता जाएगा ठीक है ये हमने कॉलम का क्टेक्स जो है वो इस में आजाए का C में उसके बाद हमने उसको देखा number of columns कितने हैं उसके बाद heading देखी तो वो document को open किया ये PDF table की class है उसका object है बनाए table का और उसके हमने एक cell wise उसमे column add करते जा रहे हैं अब यहां भी यह ज़रूरी है हम number of columns بتा दी है कि एक row के अंदर मिसाल के तरह पर तीन column है तो हमने बता दी के तीन column वाली चीज़ बना रहा है तो वह अतने column data आता जाएका उसके पहले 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 तीन डाएटा है का तो पहली पहली रोव बन जागी फिर अगला दीन डेट आगा तो दूसरी रोव बन जागी ऐसे करके यह काम कर रहा है तो यह उसका तरीके कारा है यहाँ पर हम सेल को एड करें सेल समगा दें एक कोलम की वैली जो हम उसके अंदर add करें ठीक है, उसके बाद हम उसको लेकिए है यह पहले इस टेबल के अंदर डालें और इस टेबल के अंदर से फिर बाद में हमने ओजिघ उसके सुर्ल में डालने का ये तरीके कार से उसके बाद हमने multicoment में add पया टेबल को और baseball is created बिल्कुल ऐसे ही काम हम लिस्ट में भी करेंगे यह भी हम ने टेबल के साथ किया फिर यह इमिज के साथ जब आपने इमिज राइब करने तो आपको यह वहला पोड जुरुवत होगा उसमें आपको पेज का पाथ चाहिए जहां पर आपका इमिज पर यह उसका पाथ है और इमिज को हमने کस्छाटि इमिज के दरीए जो हमने एड करवा अगर मोटर है को जाएगी और कलर जहा है ऊसका बे था कर देब डिफरेंट कलर हो सकते हैं और उसके बाद ईघंग गयो हो असलमें एक ही जो टेक्स बॉक्स है टेक्स लिंक div इन्डर जांइंभे घंडे भी सकते ना करना चाहिए था से खते ऑ uzके बाद और शन्यकूंत सब तो G5 काम को देखें सब एडिंग में भी बिलकुर हमने वैसी काम किया वाइथ है इसके अंतर में उसमें heading नहीं की ठीक है और इसका size जो है वो हमने 12 रखा हुआ है और time rumors उसका और color उसका राइटिंग का color जो है वो black है जिसका four color कहते हैं ठीक है उसके बाद chart है यह chart का special काम है यह chart जो है वो हम image भी हम enter कर सकते हैं और वैसे भी हम बना सकते हैं जो मैंने पहले तरीका बताया था सकते हैं और अगर अप्डेक करना जाएं वहां पर भी add कर सकते हैं यह reference videos हैं ताकि आपकी help के लिए आप इन वीडियो को भी visit कर सकते हैं लिंक से जहां से मैंने reference नहीं है ठीक है यहां बें वीडियो फाइल लेंगे और उसके बाद पैनल लिंक को visible कर देंगे जो भी वीड PDF की सुरत में उसे राइट कर वाएंगे राइट करवाने के बाद हम उसके connection को close करते हैं एनिमेशन भी हम बिल्कुल वैसी करते हैं जैसे PDF करते हैं तो उसमें सिर्फ जैना वो उसके size का difference होता है ठीक है वरना वही चीज़ हम वीडियो में भी कर सकते हैं अभी मैंने पहले आपको टेबल के बारे में बताया था टेबल में से मारा data आ रहा था में से इसलिदा से यहां पर भी array list में से आ रहा था टेबल एक दूसरी array list बनाई थी वो list के लिए बनाई थी ठीक है तो सबसे पहले हम list type choose करेंगे जब आपने list लगानी है जैसे order list हमने object create किया और उसको बताय के अनोडर लिस्ट बनाने तो यह object को initialize कराया उस लिस्ट वह वैल्यू से ठीक है अनोडर लिस्ट है अलफाबेट है लोड के साइन नमेरिक है ओडर है अपर के से अनोडर लिस्ट है ठीक है यह आप इस रांग की list आप इसमें जनेर कर सकते हैं इस list से value आप इसके अंदर add करें ठीक है array list से value आपकी simple list के अंदर आ रही है और यहां पर आप उसे बाद में document में write करें यहां पर पहले array list से value आ रही है list के अंदर और फिर उस list को जो है आप document में write करें यह थोग से important काम था यह हमने कर लिया इस तरह से महला काम कर रहा है अच्छा उसके बाद जो है यह तो हमने काम किया हुआ उसके बाद जो बहुत ही ज़्यदा important काम है वो यहां है एक काम वही है कि अब आपने एक पेज के different contents बना लीए और इसे तरह जब जादा पेजी जनरेट कर सकते हैं उनके different contents बना सकते हैं फिर आपने जब उसको book write करने तो सारे pages को आपने जो combine करके एक बुक बनानी है और आपने उससे show करवाना है तो यह तरह से यह जो काम है इसको कहते है merge करना ठीक है तो merge करने के लिए हम सबसे पहले एक function यूज करें बटन 9 पर में बाद में आ तो मैं पहले function बढ़ाता हूँ ये get files का function है इसके अंदर हम क्या करेंगे trick मैंने ये use किया है book का book के अंदर जो है ना book जो book होगी book title उसके अंदर हमने page नंबर और content नंबर अलग-लग add किये हैं तो जैसे ही हम जो है वो merge करेंगे तो वो book title के लिए आखने merge करेंगे तो वो साओं की एक ही book बन जाएगी और उस folder के अंदर book title का मैंने इसमें एक ही folder बना आता उस folder के अंदर जितनी भी file के वो सारी merge के एक book की बन जाएगी मिसाल को दर्बे मैं आपको बताता हूँ कि CS 201 मेरा एक subject है तो मैंने CS 201 लिया अब CS 201 का पहला page है और content 1 है वो एक चीज़ फिर दूसरा page content 2 तीसरा page content 3 या उसके आप जितने भी content add करना जाएं कर ले वो अलग लग बनते जाएंगे लेकिन जैसी आप इस पे जाएंगे get file में यह सारी files को अभी इकठा कर ले जहां पर इस function के दिए हम उस file को उन file के नाम ले रहे हैं अंदर असल यह इस folder के अंदर जो हमारी main folder होगा उस book का title होगा उस folder में जितनी भी file बढ़ी है इसका काम सिर्फ यह है कि उन file के नाम को देना उन file के नाम ली है यहां पर हमने उनको file को string में डाला अरे string में डाला उसके बाद हमने उनको write करवा दिया और उनको दर से यहां पर हम क्या करें उन सारी file को मिला के एक ही file बना रहे है और उसको एक ही नाम देंगे उसके साथ कोई page number या content number नहीं होगा इसका मलब है वो एक book बन जाएगी ठीक है यह आपका major काम है books को यहां पर हम क्या करें merge करें इकठा करें इकठा करें इकठा करके आपकी एक book त्यार हो जाएगी उस एक book के त्यार होने के बाद क्या काम होगा वो हम reading book करें इंशालों next code में करेंगे आज के लिए इतने ही अभी के लिए मेरी वीडियो को देखते रहें और मेरे चैनल को subscribe जरूर कीजिए शुक्रिया आपका